देश में परिवरनट पर फोकस करने और प्रदूशन को कम करने के लिए नए नए प्रयास किये जा रहे हैं और इसी सिलसले में देश ने पहली सोदेशी हाइडोजेन फ्यूल बस सड़क पर उतार दी है और भारत में छेतर कोई भी हो चाहे वो टेक्नोलोजी हो या स्वास्त क्यों ना हो भारत निरंतर बुलंदियों को च्छून की और कदंताल कर रहा है वहीं केंद्र मंत्री जितेंद्र सिंग ने भारत की पहली सोदेशी रूट से विक्सित हाइडोजेन इंदन सेल बस की शुरुआत कर दी है और इस बस को व्यग्यानिक और और अध्योगिक अन लोड़ा दिया है वहीं केंद्र मंत्री जितेंद्र सिंग ने ट्विट में प्रधान मंत्री नेरिद मूदी के हाइडोजेन विजन का जिक्र करते हुए कहा है कि हाडोजेन विजन भारत के लिए एहम है और इसके जरिए आत्मिरों भारत और सुलब सच उर्जा हाडोजेन बस का अनावरन करके देश में प्रोदूशन को कम करने पर रोक लगाई जा सकती हैं वहीं लंबी दूरी के मार्गों पर चलने वाली डीजल बस आम तोर पर सालाना सौटन स्यूटू का उस सर्जन करती है और भारत में ऐसी 10 लाग से जादा बसे हैं इससे आप स खेतर में आत्मिरवर राष्ट बनने का बड़ा लक्ष है और हाडोजेन सेक्टर के विकास से नए रोजगार को भी भढ़ावा मिलेगा जो देश में बड़ी क्रांती लेकर आएगा वहीं फ्यूल सेल इंदन सेल इलेक्रिक वहानों में पाई जाने वाली पारंपरिक यह होता है कि यह कोई भी कारवन या गंदा दुआ नहीं छोड़ती है इतना ही आज के समय में पैट्रोल डीजर कारों के इंजन की तुल्ला में जादा बहतर पर्फॉर्म भी करती है आम तोर पर इसका मेंटेनेस भी काफी किफाईती होता है और इस तरह के वहान का एक और और बड़ा फायदा यह है कि जहां बैटरी से चलने वाली इलेक्ट्रिक बस को चार्ज करने में घंटों लगते हैं वहीं हार्डोजन फ्यूल सेल वहानों को मिंटों में रिफिल किया जा सकता है अब यहां भारत एक बड़े विकास के लिए अग्रसर हो चला है जिसकी